नमस्कार दोस्तों मैं हूं मन्मिंदर और MBN नेट्वर्क में आप सभी लोगों का भह स्वागत है कॉंग्रेस को राम से नहीं वोट से मतलब है यानि के कॉंग्रेस 22 जन्वरी को राम मंदिर प्रान प्रतिष्टा समारों में नहीं जा रही है क्यों क्योंकि उन्होंने ये सीधे सीधे कह दिया है कि हम इस समारों में नहीं जा रहे हैं और ये कॉंग्रिस की तरफ से एक वक्तव्य भी है जैराम रामेश का जिसमें उन्होंने अपनी बात कही है कि वो कितना अपने वोटों के लिए फिकरमंद है और कितना वो राम को चाहते हैं उनकी आस्ता क्या है ये सब उन्होंने इसमें बता दिया है तो फाइनली ये क्लियर हो गया राम मंदिर प्रान प्रतिष्टा समारों के निमंतरन को ठुकरा करके कॉंग्रेस ने ये सावित कर दिया कि वो सनातन धरम में विश्वास नहीं रखते हैं कटर विरोधी है उल्टे वो और हिंदों को अपमानित करने और मुस्लिम तुष्टी करन के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं चाहे इसके लिए उन्हें कोई भी कीमत चुकानी पड़े अब कॉंग्रेस ने जो मैंने आपको वक्तव है दिखाया है उसमें ये साफ कर दिया है कि पार्टी आला कमान सोनिया गांदी राष्टिय देक्ष मलिक अजन खड़गे सांसत अधी रग्जन चौधरी समेथ कॉंग्रेस के तमाम बड़े नेता अजोध्या नहीं जा रहे हैं पिछले महीने यूनो राम मंदिर ट्रस्ट की और से कॉंग्रेस के इन नेताओं को नियोता गया था नव निर्मित भवय राम मंदिर में प्रान परतिष्टा समरों में शामिल होने के लिए लेकिन अब कॉंग्रेस का मुस्लिम प्रेम देख लीजे आप दरसल उनके सामने डेवान से ही दुविधा थी कि वो क्या करें क्या ना करें उनको बार-बार श्री राम का ध्यान नहीं आ रहा था उन्हें अपने मुस्लिम वोटों का ध्यान आ रहा था 2024 का आम चनाव नजदीक आ चुका है ऐसे में कॉंग्रेस इन समारों में शामिल होकर के अपने मुस्लिम वोट बैंक को नराज क्यों होने देगी इसलिए उसने ये बहाना बना लिया कि समारों का आयोजन BJP और RSS के लोगों द्वारा किया जा रहा है अब उसका अपना मन है, माइंसेट है जो मर्जिक है वो और राजनीतिकरन का आरूप लगा करके कॉंग्रेस पार्टी ने बाकाइदा एक वक्तव जारी किया है जिसमें ये कहा गया है कि BJP और RSS ने वर्षों से अजोध्या में राम मंदिर को एक राजनीतिक परियोजन बना दिया है यानि कि सारे सपने इनी को आते हैं कि BJP क्या कर रही है, RSS क्या कर रहा है और साथ में ये भी कह दिया है कि अर्ध निर्मित मंदिर का उद्गाटन केवल चुनाव इलाप के लिए ही किया जा रहा है अच्छा ऐसा कहने की पीछे कॉंग्रेस की कहानी भी है जिस समय प्रधानमंद्री नरेन मोदी 5 अगस्त को अजोध्या में राममंदिर निर्मान के लिए भूमी पूजन के लिए गए थे भूमी पूजन से पहले अजोध्या में सभी को पता है जश्न का महौलता है लेकिन इसी के बीच गांधी परिवार के जो सदस्य थे इसमें चुप्पी सादे हुए थे मनला जैसे उन्हें साप सो गया हो और राममंदिर पर सोनिय गांधी प्रेंका वाडरा ने कुछ नहीं कहा खुद को जन्यवधारी बताने वाले कॉंग्रेस के जो नीता है आगी पीची तो मंदिरों के चक्कर लगाते हैं लेकिन जिस समय पूजन होता है उस समय कोई ट्वीट नहीं कोई रियक्शन नहीं और सवाल उठा दिया कि क्या राममंदिर के भवे निर्मान से आगे क्या होने वाला है बताया जाए उस समय तो यह लोग यह कह रहे थे कि तारीक बताईए हमें कि मंदिर का निर्मान कब होगा अब जब मंदिर का निर्मान हो गया है तो अब पेट में दरत शुरू हो गया है आपको मैं ये तस्वीरे दिखाती हूँ जिसमें ये कितना ढोंग करते हैं आप ये देखिए कि किस तरीके से ये क्या क्या चीजे कर रहे हैं लेकिन आप इनके बैटने का अंदाज देखिए जैसे ये नमाज अधा कर रहे हैं नमाज अता करें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मंदिर में बैट करके इस तरीके का इन्होंने पोस्टर दिया है तो इस पे इन्हों मंदिर के जो पुजारी थे उन्होंने भी इनको गुसे में ये खा था कि आप कर क्या रहे हैं आगी एसलियत है और इंडी कठपंदन के जो सो कॉल्ड सेकुलर और वामपंती पाटियों का दोगलापन जो है वो भी इस बहाने से खुल के सामने आ चुका है क्योंकि सेकुलर सभी धर्मों का आधर और टतस्ता की बात करते हैं वहीं वामपंती किसी भी धर्म में विश्वास नही सीता राम ये चुरी पहले ही ये कह चुके हैं कि उन्हें किसी चीज में कोई भरोसा नहीं है देखिए पता नहीं इनका नाम सीता और राम सीता भी है उसमें राम भी है किस ने लखा शाय से जो नाम हम लोगों के आँ रखने की एक परंपरा है वो माता पिता को ही अधिकार मिल जाता है अलाकि आप तो बढ़े हो कि अपना नाम भी चेंज कर देते हैं लेकिन इनके माता पिता ने नजा ने क्या सोचके इनका नम सीता राम रखा होगा जिसमें सीता भी है र वामपंथी माइंड सेट के हो गए कि इन्होंने नियोते को स्विकार भी नहीं किया और कह दिया कि ये इस कारेकरम का यानि कि धार्मिक कारेकरम का राजनीती करन है इन्हें घर में बैटे बैटे सारे सपने आते हैं धार्मिक आस्ता का सीधा राजनीती करन हो रहा है ये भ पंदपंति दल जो है इनके मुँँ में दई क्यों जम जाता है यहां तक कि यह इसको भाईचारे का नाम देते हैं तब धार्मिक मामलों का राजनीति करण इनको दिखाई नहीं देता हैं कॉंग्रेस के इस फैसले पर बीजेपी ने भी पलटवार किया हैं बीजेपी के सांस और नयास ने राम मंदिर के उधगाटन के लिए परधान मंतरी नरेन मोदी को अमंतरित किया हैं उधगाटन तो परधान मंतरी नरेन मोदी के हातों ही होना चाहिए था मंदिर का समय से बन जाएगा या नहीं बनेगा ये किसी को पता नहीं था लेकिन चुनाव को ध्यान मे रख करके कोई काम नहीं किया जाता अगर एक सड़क भी बन रही है तो इसके साथ दूसरे काम भी चल रहे होते हैं वो ये इसमें साफ करना चाह रहे हैं कि जो बार-बार कॉंग्रेस कह रही है कि ये राम मंदिर का जो नया से लोकसभा के चुनाव को देखते भी किया जा रह अपने दिमाग का एक वहम है वहम का तो कोई एलाज नहीं नहीं है अचा रहूला गांदी ने उमीड नहीं क्या कर सकते आप वो तो वैसे भी जो है I'm sorry to say किसी काम के नहीं है वैसे Congress के जो नेता है राहूल को PM का face project करते हैं लेकिन उनमें वो गर्स तो है नहीं ये भी Congress के नेताओं को पता है और राहूल गांधी को किसी ने invite भी नहीं किया है दरसल खुद को हिंदू साबित करने वाले राहूल ना तो सनातन के बारे में कोई जानकारी रखते है ना ही उन्हें पूजा की विद्धिविदान पता है और फिर उन्हें पता भी कैसे होगा उनकी मा सोनिया गांधी इसाई है इतना ही नहीं उनके दादा उनका नाम फिरोज खान गांधी जाहिर है वो ना तो धरम से ना सनस्कार से ना ही जनम के अधार पे हिंदू है ऐसे बस सवाल ये उड़ता है कि आकिर वे बार-बार खुद को हिंदू साबित करने में क्यों लगे रहते हैं क्यों माते बेतेलक लगाते हैं क्यों मंदिरों में जाते हैं क्यों पुझा अचन करते क्यों दिखावा करते हैं और अब अब जब प्रान प्राशिष्चा का समारो हो रहा है तो कॉंग्रेस की जो एटिटूड है वो देखिये कॉंग्रेस पार्टी और उसके निताओं की हिंदू धरम हिंदू देवी देपताओं में कोई आस्ता नहीं है उनकी आस्ता अगर है तो वो है वोटों में हिंदू धरम में आस्ता और जनयवु धारी हिंदू बनने का ढ़ों करने वाले राहूल गांदी के खासम खास वरिष्ट कॉंग्रिस नेता मनी चंकर अईयर ने हाली में सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया द्वारा एक प्रोग्राम आयोजीत किया जाता है एक शाम बाबरी मस्जीत के नाम इसमें वो संबोधित कर रहे थे और उन्होंने कहा कि भगवान राम अजोध्या इस्सित राम जनम भूमी स्थल सभी को कट घरे में खड़ा कर अजोधियर ने कहा कि दश्रत एक बहुत बड़े राजा थे उनके महल में दस हजार कमरे थे लेकिन भगवान राम किस कमरे में पैदा हुए ये बताना ही बहुत ही मुश्किल है इसलिए दावा करना कि राम वहीं पैदा हुए थे ये ठीक नहीं है अब इस तरीके का माइं सेट ले करके कॉंग्रेस जब दोहजार चौविस के चुराव में उतरेगी तो आप समझे कि उन्हें कौन वोट देगा और इसी सोच के साथ कॉंग्रेस अगर राम मंदिर प्रान प्रस्थिष्टा आयोजन में नहीं जा रही है तो पर्सनली मैं समझते हूँ कि यह बहुत अच्छा कर रहे हैं वैसे एक बात है जिनके लिये कॉंग्रेस राम का त्याग कर रहे है न वो कभी भी ना तो इनके थे ना इनके होंगे और यह जो बार-बार कह रहे हैं कि मंदिर का राजनीति करन किया जा रहा है इनको इसका भी परिनाम आने वाले चुनाओं में जनता देगी अपने हिसाब से हमें आपको कुछ भी नहीं करना है मैं तो जस्ट आपको बता रही हूँ कि इनका माइंड सेट क्या है लेकिन जनता इनको अच्छा से सबक शिखाने वाली है आने वाले चुनाव में ये जो उन्हों ने राम मंदिर का निमंत्रण जिस तरीके से जिस एहंकार से उसका इन्हों ने विरोध किया है और ये साफ़साफ कह दिया कि हम नहीं आ रहे हैं इसका जवाग इन्हें जनता जरूर देगी और दूसरी बात यह है कि इन्हें भगवान राम में भरोसा नहीं है भगवान राम में इनकी आस्ता बिल्कुल नहीं है इनको चाहिए इनके मुस्लिम वोट इसी लिए सारी कवादिये कर रहे हैं मुस्लिमों को खुश करने के लिए और मंदिर जो है उतरपरदेश में है और उतरपरदेश में उतरपरदेश की जो असी सीटे है उस पे इनकी नजर है हलाकि इनके हिस्से सीट शेरिंग में नजाने कितनी सीटे आएंगी लेकिन सब जो कुल मिलाके तस्वीर सामने आ रही है न उसमें दिखाई यही दे रहा है कि अगर इनकी राम में आस्ता नहीं है तो इनको जवाब जन्ता देगी जिनके लिए यह राम को त्याग रहे हैं जिनके लिए राम के अस्तित पे ही सवाल उठा रहे हैं और जिनके लिए यह राम को अपने मुँ में जो भी आ रहा है उनके लिए यह बक्वास बाजी कर रहे हैं वो इन्हें कुछ भी नहीं देने के और जो देना चाहेंगे वो वैसे नहीं देंगे यानि कि ये राम मंदिर का जो मामला है ये BGP का बनाय हुआ नहीं है ये इन्होंने खुद बनाया है किसने कॉंग्रेस ने बीजेपी तो केवल राम मंदिर के लिए उन्होंने ये कहा था कि हम बनाएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, मंदिर बना दिया, अब मंदिर का प्रान प्रतिष्टा समारो हो रहा है, लेकिन अब इसको गलत वे में, नेगटिव वे में मुद्दा जो बना रहे हैं, वो आने वाले शुनाव में इनको इसका नतीजा भी सामने आयागा इनके, कि कैसे श्री राम का जो इन्होंने अपने मन में जो भी आया, बोला है, उनके अस्तित्व पे ही सवाल उठा दिया है, तो दोस्तों आपने पूरा वीडियो मेरा देखा है, धन्यवाद, एक और बात जो मैं हमेशा आप से कहती हूँ, आपको मेरे कंटेंट कैसे लग रहे हैं, मेरे कॉमेंट सेक्षन में आप अपने टिपनी जरूर ड्रॉप करें, और ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों में, अपने ग्रूप्स में, वाट्सेप ग्रू को सब्सक्राइब भी कर लिजे, ताकि जो भी मेरा लेटिस कंटेंट हो, आप तक सबसे पहले पहुंचे, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, आप अपना और अपनों का खयाल रखिए, खुश रहिए, स्वस्त रहिए, जय हिन, जय भारत!